कि असलाम अलेकुम आज हम शिम्ला मिल्च कडाई चिकन बनाने जा रहा है यह सब समान लिया हमने एक किलो चिकन लिया और यह सही पूरा ही है पूरा पीसो में लिया अगर चाहिए आप बोलने बनाना चाहते हो तो आप वह भी ले सकते हैं शिम्ला मिल्च काट लिहें लंभी पीसो में रेड वादल्मी क लिये ऊप एक कम को रहा है तोड़ा झाप लिया है अद्नुद इसका महीन पैस बना लिया एदो काटोरे के स्वादिश सोपन ली यह तोड़ा साहरधनिया आप झाली है स्वादे मेरे लिया प्रीम्राड आ हरा सफेदा वाल नमटेस के भिसाफ से ढालेंगे मिभूर पढ़ी preparation जीर और यूद्धार नमक टेश फैके के साफ से डालेंगे सब्सटक्रीव में सफेदा छांषार अब डैंगे जाफ दकर लिए और रहने पर आता रहां ऻर्सफॉN पानी के पीसा है और यह पानी है लिए यूज करेंगे चिकन में तीन चब्छ हमने तेल करने रख दिया है तेल करम हो गया हमारा इसमें हम चिकन डालेंगे ज़िए चिकन डाल दिया हमें इस पिशू ले लेते हैं हम आज कडाई में बना रहा है वह ज़िए आपके पास नहीं बना लें नहीं हो तो आप नोनी स्टेक में या किसी में भी बना सकते हैं ड्यूचप ड्हेश नहीं हो obt अर्जाइब रलेंगे इसका कलर गोल्ड़न नहीं है लृपल अजया अन настро जाए है को यह थोड़ा अज के सबिर सकते अब गोल्ड़न गोल्ड़न सब्सक्रण guilty पुरा प्राई भी नहीं कर आए हूंकि हमारे चूला तेज है तेल भी तेज है इसमें हमने ओई डाला है डालड़ ओई अब वोलनेस चिकन भी ले सकते हैं बिना हट्टी का आपकी मलती है हमने पूरा ही लिया है अब इसे और गोल्डन करेंगे थेज आज पर हलकी पर करेंगे तो गोल जाएगा हमारा चिकन तो अभी हमें गलवन ही चाहिए अभी बहुत सारा समान डालना इसमें तो इसलिए तेज आज पर करें गोल्डन क्या करें दूसते पर की अबम खली हो और यह सबी सर्सो पर शोड़ें गोल्डन है छोड़ें रावन ही पकाते हैं गी में मस्क्वology 2019 ऐसे लिए राव भी आप दर्फ़र ज़ाएंगे अभी और निए लगें और दिखाते हैं पास सब्सक्राइब ज़र सब्सक्राइब गोल्डण होने में अरव्सक्राहिक ऐसी रचाल फिलुद्वर की तो आप की तेजा हमें तो गुदिक दिखाते हैं ठ कि Feh क्या रोड़र कीलँ लेक्त फडु आहिसे जिंग्ति जल्वा एक सी चलाथे चला चलाते चम्माची यह दिर्कुल तयार हो जायाया गा गै अर। दिखाते हैं देख सकते हैं जादा डार डार गॉल्डन नहीं करा है हमने लाइट गॉल्डन है यह देखिए यह सब दिखाए दे रहा होगा आपको गॉल्डन हो गया इसमें दमक डाल देंगे पैस के हिसाफ से अधिया थोड़ा सा रोक लिया है एक चमच भर के लिया था थोड़ा सा रोक लिया उसमें से क्योंकि इसमें जाधा गिरेवी नहीं होगी प्लकियों कि दर्वत होगी तो वह गिरेवी में भी डल के पख जाएगा इसलिए कम होगा तो दुबारा गुंजाइश होती है डलने की जाधा हो गया तो वह पूराई सब ख़राब हो जाएगा इसलिए हमारे जो शिम्ला मिर्चु कडाई चिकन है ख़राब हो जाएगा साथ है इसके साथ साथ हम इसमें अधि अधर ग्लस्टन अधर ग्लस्टन का पेस डाल देंगे आज हमने हलकी नहीं करिए तेजी है तो आप देख सकते हैं ऐसी के साथ साथ यह प्यास भी डाल देंगे इसके साथ हम इसमें टमाटा प्योर भी डाल देंगे देखिए हम चिकन पिता अच्छा सा लगने ला है खुछ भूबी बहुत ही अच्छे आ रही है यह भी सब चीजा हमने ठंडी डाली है तो इसे लिए तेल हमारा ठंडा है गया दिरे दिरे इसमें उबाला आएगा भी हमारा चूला तेजी है हमने हलका नहीं करा है यह देखिए उबाला आने लगा है देख सकते हैं कि अच्छे बूंते बूंते ही सब तयार हो जाएगा और यह गल भी जाएगा हमने जो है कि रानों में भी कट लगा दिया था तो वह भी आसानी से गल जाएगी है हल्दी पोडर भी डाल देते हैं अच्छे से पकरें इसमें ओई लाने लगा आप देख सकते हैं इसके साथ थाम इसमें धनिया पोडर डाल देंगे हुमने सुका हुआ धनिया लिया है नहीं दल्दरा कूटावा इसके साथ हम थोड़ी सीज में शिमला मेल्च भी डाल देंगे थोड़ी बात में डालेंगे और हरी मेल्च भी डाल देंगे अच्छे से मिला देंगे सबको इसके साथ साथ ही साभू जीरा भी डाल देंगे पानी डाल देंगे पाले थोड़ा साथ हमने यह वाली बोतल लिया था पानी आदर डाल देंगे आदा इसमें वाकी है और आच हमने हलकी नहीं करिए तैजी आच है पिल्कुल आज अच्छे के पेपाण वाच्छे आज पिल्कुल यह आज पानी डाल दिया और थोड़ी सी शिलो कर देंगे और इसे पकने देंगे 5-6 मिनट के निया क्यम कर दिया और दिखाते हैं 5-6 मिनट के बाद इदे की 5-6 मिनट हो गए खोल के देख लेते हैं अच्छा सा उगल रही है पानी भी खुशक हो गया इसका फोड़ा सा बपीए गिरेवी में तो यह को तेज कर लेते हैं कि इसके साथ तह हो जो मस्तेलें यो टाल दीखेँ लाल मियो इंच पॉड़र डाल देंगे लाल ने ऐधा पने टेस्स के हिसाबसर तर दालें आपिंशनाने यहूंकि हमने इसमें हरी मिल्च भी ढंद यूं और अभी काली मिल्चे भी जाएंगी गरम मसाला भी जाएगा क्योंकि ये छीटे बहुत आती है इसमें क्योंकि अच्छा पॉडर भी डाल देंगे इसमें पिसावा धनिया ने डाला विल्कुल भी और फिर देख सकते हैं आपको इसमें बिराएगे कितनी है शुछ भी जब करेंगे अधिमें ये डाल देंगे दय को हिला रेंगे इसमें नहीं तो छोड़ेंगे तो दय फट जाएगी इसे लिए चलाते रहें और ये डालने का तरीक हम हर वीडियो में बताते हैं आपको और यह थोड़ा सा पानी डाल के दय में जब डालें अब देखिए और वो दई फट जाती है तो मसाले में अच्छी नहीं लगती है आप देख सकते हैं विलकुल सही है फटी नहीं है यह देखिए अब इसमें साव टमाटर भी डाल सकते हैं लेकिन हम ने कीज़ के डालें तो फुले को थोड़ा तेज कर लेते हैं इसके साथ साथ है हमने यह सिम्ला मिर्च रोकी ती यह डाल देंगे दोनों आपके पास रेड नहीं हो आप यल्लो या कोई सी नहीं हो तो आप खाली है भी डाल तकते हैं जरूरी नहीं है कि आपके पास सब वह तो डालेंगे आप काली मिर्च पोड़र गरम मसाला दाल देंगे अच्छे से मिला देंगे इतना बैदरिन लग रहे हैं चिकन कि अच्छे सबीओ आप podaudio? कि अ चारी मिला हैं तिक आपितने इतना देंगे इतना वबेंगे खीग रहे हैं कि अंचे से कम इतने हैं एक कि तो अमाल देंगे आप हैuna रही है थोड़ा रोक लेंगे बाद में डालने के निए और प्यास भी डाल देंगे प्यास साबूत ऐसे ही डाल सकते हैं या इसके अलग अलग पीस करके भी डाल सकते हैं चुले को थोड़ा से हलका कर लेंगे आप इसमें पानी नहीं है सारा होई लिए उपर पानी सब कुशक हो गया इसका जिसमें चिकन गल गया है विल्कुल देखें आपके सामने सब अलग अलग कर दिया अब देखें हमने प्यार डाल दिया सारी और सब अलग अलग को पीस कर दिया है अब देख सकते हैं इसे भी हम सब को मिला देंगे अच्छे से चिकन भी गल गया यह यह देखें यह आराम से तूट रही है अजय देखें हमने सब चीज़े इसमें मिला दिया इसमें कुछ नहीं जायागा शारी चीज़े डाल दियां चूलर को थोड़ा सा हल्का कर देते पांच मिनट के बाद दिखातें आपको पांच मिनट हमें इसे खुला हुआ यह ऐसी पकाना ढखेंगे नीं ढखेंगे तो है जो हमने शिम्रा मिर्च बात में किसी दाल वाउगे ईसलिए नियुख दक्राइप काक्टत पता ऑफिद्टत यंदि अब सब्सक्राइब होगवाई ननीय को दिया हिए घोड़ी मैं programmed mathematical लूट आपको मैं Wellness बिल्कुल तयार होगी आप देख सकते हैं और इसमें पानी नहीं है बिल्कुल भी एक देखिए रोगन है ओईली ए खाली भी भुनावा यह ऐसे ही होता है शिम्लमेच कड़ाई चिकन हमारा बिल्कुल तयार होगे हैं उसमें साथ खुछ वह भी अच्छ आ रही है अधिया मसाले दार चटपटा सा देखिए चूला को बंद कर देते हैं और आपको डिश में निकाल के दिखाते हैं कि देखिए निकाल के दिखाते हैं आपको जिश्में अब इसमें आफ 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 देखिए हमारा शिम्ला मिल चुक कडाई चिकन बिल्कुल तयार हो गया अब देख सकते हैं थोड़ा सा हरधनिया डाल देते हैं वैसे तो जरूरत नहीं है इसमें कुछ डालने की हरा भरा यह वैसी है अच्छा लग रहा है और आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताईए कैसी लगी और सब्सक्राइ करना जरूरी है और शेयर भी जरूर करिए आगे आप और फिर मिलते हैं अपने नई रैसिपी के साथ जब तक कहने हैं अल्लाह आफेज इतने कीजिए